नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। 14 अप्रैल को प्रधानमंत्री Narendra Modi एक नए म्यूजियम का उद्घाटन करेंगे तीन मूर्ति कॉम्प्लेक्स में। इसको Prime ministers' museum या फिर प्रधानमंत्रियों का म्यूजियम या संग्रहालय कहा जाएगा। 14 अप्रैल जो बाबा साहेब अंबेडकर का बर्थ एनिवर्सरी या फिर जन्म दिवस भी है, इसको बहुत सिंबॉलिकली चुना गया है। ऐसे भारतीय जनता पार्टी इन दिनों अपना सामाजिक न्याय पर्व मना रहा है 6 अप्रैल से उनका फाउंडेशन डे को सेलिब्रेट करने के लिए। तो एक तरह से भारतीय जनता पार्टी की सेलिब्रेशन को एक नए म्यूजियम के लॉन्च के साथ इंटीग्रेट किया जा रहा है। ये भारतीय जनता पार्टी की उसी प्रयास का एक और एग्जाम्पल है या उदाहरण है कि किस तरह से अपने पार्टी को राष्ट्रीय नैरेटिव के साथ जोड़ती आती रही है 2014 ऑनवर्ड। ऐसे तीन मूर्ति कॉम्प्लेक्स पहले Jawaharlal Nehru के नाम से सिनोनिमस था, क्योंकि वो प्रधानमंत्री होने के साथ साथ वहाँ पे रहते भी थे, अपने अंत तक वहीं रहे, और उसके बाद इसको नेहरू मेमोरियल म्यूजियम और लाइब्रेरी के तौर पे जाना जाता था। एक एसेंशियल ऐतिहासिक लैंडमार्क और वाटरशेड इस शहर, इस राष्ट्र का था। तो आज इस अहम मुद्दे पर इस म्यूजियम का कन्वर्शन नेहरू को तमाम प्रधानमंत्रियों के साथ शामिल करने का, उनकी जो डिस्टिंक्टिवनेस है उसको ख़त्म करने की जो प्रयास है, इसके बारे में हमारे साथ बात करेंगी बहुत जानी मानी इतिहासकार Mridula Mukherjee, जो Nehru memorial museum and library की डायरेक्टर भी रह चुकी हैं एक बहुत ही नाजुक दौर में। मृदुला जी, सबसे पहले तो हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि हम लोग बात कर रहे थे कि आपने कहा कि ये नेहरू का म्यूजियम तो था ही, लेकिन सिर्फ बतौर प्रधानमंत्री नहीं। आपने बहुत अच्छी चीज़ याद दिला दी कि हम लोग बात करते हैं नेहरू प्रधानमंत्री, लेकिन वो प्रधानमंत्री बनने के पहले तीन दशक तक, तीस साल तक एक तरह से फ्रीडम फाइटर थे। तो ये जो पूरा प्रोसेस हो रहा है, जिसके बारे में मैं भी थोड़ा सा अपने इंट्रोडक्शन में बताया कि किस तरह से नेशनल मूवमेंट, नेहरू, एक तरह से भारतीय जनता पार्टी को जोड़ने की जो प्रयास है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? ये जो नेहरू औरों से परे थे, इसको हम लोग कैसे बात करेंगे?
अब आपके सामने ही है, हम कुछ दिनों से देख रहे हैं, आ, कुछ महीने नहीं, अब तो कुछ साल हो गए इस बात को देखते हुए कि कहीं पे <laughs> Jawaharlal Nehru जो है उनको वो डाइजेस्ट नहीं होते बहुत आसानी से।
देखते देखते आठ साल हो जाएँगे। जी।
हमारी जो आजकल की सत्ताधारी जो पूरा सिस्टम है कहीं पे बहुत अटकते हैं उनके गले में या क्यों अटकते हैं इतना ज़्यादा मुझे नहीं समझ आता।
जी।
कभी कभी मुझे लगता है कि एक जैसे नेहरू ऑब्सेशन है इस रिजीम में और कई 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 बार अब जैसे नेहरू जैकेट भी है वो भी बदल के अब तो उसको हाँ जी हाँ, तो इसी तरह से बहुत सारी चीज़ें अप्रोप्रिएट भी करी जा रही है।
उसका नाम मोदी जैकेट हो गया।
तो मुझे कभी कभी तो लगता है कि अजीब सा कोई साइकोलॉजिस्ट स्टडी करेगा तो हमें शायद इसमें समझ आएगी कि क्यों इतना ज़्यादा ऑब्सेशन है। खैर वो बात छोड़िए, मेन चीज़ यहाँ पे ये है कि नेहरू को हर तरह से मिटाने की कोशिश की जा रही है बड़े ज़ोरों से और हर तरीके से। उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा तो रहा है उनके बारे में आ, सीधी सीधी गलत चीज़ें फैलाना, लाइज एकदम, मतलब उनके उनके जन्म के बारे में कि वो तो मुसलमान थे, वो तो एक गैर रिश्ते मतलब कोई नाजायज़ रिश्ते की एक मैरिटल रिलेशनशिप के प्रोडक्ट थे, वो तो मुस्लिम ही थे, वो तो मतलब क्या क्या कहानियाँ नहीं है, वुमनाइज़र थे, जो भी मतलब जितना भी आप कह सकते हैं वेस्टर्नाइज्ड थे, ये सब चीज़ें उनके बिल्कुल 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 हाँ।
जनता को भ्रमित करना। जी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। जी। सिगरेट पीते थे, शराब पीते थे।
और उनकी फ़ोटोएं छापी गई जहाँ के वो अप, उनकी नीस है, उनकी बहन की लड़की, वो उनको रिसीव करने आई है कहीं एयरपोर्ट पे और वो उनके गले लग गई है, तो वो भी एक गैर महिला के साथ वो किस तरह से इंटीमेसी रखते थे, ये सब बहुत मज़ेदार मज़ेदार चीज़ें भी करी गई हैं।
मतलब सीरियस हिस्टोरिकल कैरेक्टर्स को हटा के उनको एक गॉसिप सीरियल का पात्र बनाया जा रहा है।
तो एब्सोल्युटली। और पूरा एक ये कि एक एक उनकी जो लेजिटिमेसी है, आ, उनकी लेजिटिमेसी को ख़त्म करना।
जी।
क्यों अभी तक ये माना जाता है, जो भी सीरियस हिस्टोरिकल एनालिसिस अगर आप कोई भी पढ़ लें, Jawaharlal Nehru की पोजीशन को कभी भी किसी ने कम करने की कोशिश नहीं की है। आप क्रिटिसाइज कर सकते हैं, आप कह सकते हैं उनकी ये नीति गलत है, पर आप अगर ये कहने की कोशिश करें कि वो इरेलीवेंट है या वो बिल्कुल हल्के फुल्के थे, उनकी कोई सिग्निफिकेंस ही नहीं है हमारे History में, तो ये कोई भी किसी ने आज तक आ, कोशिश नहीं की है।
जी।
उनके वर्स्ट क्रिटिक्स भी जो है आ, उन्होंने भी कभी ये कोशिश नहीं की है। उनकी सिग्निफिकेंस को हर एक ने माना है। और मैं तो ज़रूर शुरू करना चाहूँगी कि उनकी हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस जो है वो एज अ फ्रीडम फाइटर सबसे पहले है।
जी।
वो Prime Minister इसलिए बने क्योंकि वो एग्जैक्टली, क्योंकि वो 47 तक in fact by mid thirties ये बात क्लियर हो गई थी कि वो फ्रीडम गांधी जी के बाद वो फ्रीडम फाइटर्स में से सबसे पॉपुलर फ्रीडम फाइटर थे, लोकप्रिय।
क्योंकि वो अहम अहम
जो पहला एक आम चुनाव हुआ जिसमें कि बड़े पैमाने पे आ, लोगों ने हिस्सा लिया, एडल्ट सफरेज नहीं था पर सब्सटैंशियल लोगों ने जिसमें हिस्सा लिया, वो था उन्नीस सौ छत्तीस सैंतीस का चुनाव, पैंतीस के एक्ट के बाद।
जी, पैंतीस के पैंतीस के रिफॉर्म्स के बाद।
हाँ, तो अब वो पूरा इलेक्शन कैंपेन जो था वो Jawaharlal Nehru ने किया था।
जी।
पूरे देश में वो घूमे थे, गांव-गांव गए थे, कितने पता नहीं पैंतीस हजार मील उन्होंने सफ़र किया था।
हम्म।
और वो जो चुनाव था उसी से क्लियर हो गया था कि कांग्रेस पार्टी के पा, पास भी लोगों तक पहुंचने के लिए गांधी जी के बाद ये सबसे है तो लोकप्रिय तो ये Jawaharlal Nehru, ये बड़ा क्लियर हो गया था।
हम्म कोई अगर है।
महात्मा गांधी ने 1934 में ही एक बार पहले कह दिया था और 1942 में उन्होंने फिर बहुत क्लियर टर्म्स में कह दिया था कि ये मेरा सक्सेसर है।
जी।
इसकी मतलब ये नहीं है कि और लोग इंपॉर्टेंट नहीं थे, जैसे सरदार पटेल का रोल जो था कांग्रेस पार्टी के ऑर्गेनाइजेशनल सेटअप में बहुत इंपॉर्टेंट था, और भी हर हर एक के अलग अलग बहुत इंपॉर्टेंट रोल थे।
बहुत
मौलाना आज़ाद का अपनी जगह था, कृपलानी का अपनी जगह, राजा गोपालाचारी का अपनी जगह, बहुत सारे बहुत ऊंचे दर्जे के फ्रीडम फाइटर्स उस दौर के भी थे, ट्वेंटी से लेके फोर्टी सेवन के।
जी।
पर ये, ये क्लियर था कि Jawaharlal Nehru एक और दर्जे पे है जहां तक लोगों में पॉपुलैरिटी की बात है।
जी। उसकी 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 वजह से जाके वो सैतालीस में प्रधानमंत्री बने।
जी जी, और इसीलिए जब तक वो जिंदा रहे वो ही कांग्रेस के मेन कैंपेनर रहे।
जी।
जितने भी जनरल इलेक्शन लड़े गए, fifty two, fifty one, fifty two का, फिफ्टी सेवन का, उसके बाद सिक्सटी टू का, हर एक में जो थे वो जो थे he was the main campaigner for the Congress.
बासठ का।
तो अनराइवल्ड लीडर आप कह सकते हैं।
जी।
बिफोर इंडिपेंडेंस भी बन गए थे गांधी जी के बाद, और गांधी जी की डेथ के बाद तो कोई और आ, कोई सवाल ही नहीं था।
जी। जी, बिल्कुल।
तो जब हम एक म्यूजियम की बात करते हैं, एक म्यूजियमाइजेशन का प्रोसेस क्या होता है, हम क्यों एक म्यूजियम बनाते हैं किसी के बारे में?
जी।
क्योंकि वो एक एक्सेप्शनल इंडिविजुअल है, उसकी कुछ एक्सेप्शनल अचीवमेंट्स है, वो डिजर्व करता है कि उनके बारे में एक म्यूजियम बनाया जाए।
जी जी।
लोग याद करना चाहते हैं, लोग आके देखना चाहते हैं, लोग समझना चाहते हैं कि इनकी ज़िंदगी क्या थी क्या नहीं थी। दूसरी चीज़ मैं कहना चाहूँगी कि जिन लोगों ने ये म्यूज़ियम बनाया Jawaharlal Nehru की डेथ के बाद, उनका जो अंडरस्टैंडिंग था वो भी बहुत क्लियर था।
हम्म। के बाद बाद।
उन्होंने नेहरू एज Prime Minister को नहीं प्रोजेक्ट किया।
जी।
इनफैक्ट अगर आपको याद होगा कि उसमें नेहरू एज Prime Minister बिल्कुल आखिर में जाके दो तीन कमरों में उनका पिक्चर, जी
जी। दो तीन कमरों में है, मुझे याद है कि वो उनका उनका ऑफिस का कमरा याद है मुझे, वो कमरा याद है जहां उनकी मृत्यु हुई थी।
एग्जैक्टली, हाँ हाँ, नहीं वो तो देखिए जहां वो तो उनके दो तीन कमरे वैसे मेंटेन किए गए हैं, उनका ऑफिस, बेडरूम और एक लिविंग रूम, डाइनिंग रूम।
तो हाँ। हाँ। हाँ, मतलब काफी वक्त हो गया।
उसके अलावा जो एग्जीबिशन वाला जो हिस्सा था जहां उनकी लाइफ की कहानी बताई गई है, एज Prime Minister एक बहुत छोटा सा हिस्सा था, और जो बड़ा हिस्सा जो म्यूजियम का था, जो पूरी फोटो एग्जीबिशन जो थी बहुत सुंदर, उसमें भी एक बहुत छोटा सा हिस्सा Jawaharlal Nehru का बचपन से लेके जब तक वो फ्रीडम स्ट्रगल ज्वाइन किए, और उसके बाद सारा म्यूजियम जो है हमारी आज़ादी की लड़ाई की कहानी था।
जी। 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 हम लोग जी।
उसमें नेहरू एक अलग से कहीं दिखते भी नहीं थे, कोई ये भी नहीं था कि उस कमरे में नेहरू का अलग से फोटो दिखाई देगा।
जी।
वो पूरी हमारी, और मैं एक चीज़ कहूँ कि अभी तक और कोई हमारे पास हमारी आज़ादी की लड़ाई का म्यूजियम नहीं है।
जी।
तो इस म्यूजियम का छेड़े जाना, जी
तो हम सिर्फ नेहरू को इरेज नहीं कर रहे हैं, साथ में आज़ादी के म्यूजियम को भी इरेज कर रहे हैं।
जी जी, इसमें आपको रेवोल्यूशनरीज के एक पूरा कमरा था जिसमें पूरे रेवोल्यूशनरीज के पोर्ट्रेट्स और उनकी लाइफ स्टोरी मिलती, आपको याद होगा।
पूरा कमरा था। जी। जी। जी, बिल्कुल।
तो ये पूरा इसके पहले के मॉडरेट्स के पीरियड के, तिलक के बारे में, गोखले के बारे में, सोशल रिफॉर्म के बारे में पूरी कहानी जो थी एक ही बिल्डिंग के अंदर एक आपको पूरी में जगह में मिलती थी। तो ये आप, तो कई चीज़ें हैं इसमें। और दूसरी चीज़ है, मुझे ये कभी समझ नहीं आया कि Prime Minister तो बहुत होते हैं, मतलब पूरे दुनिया में Prime Minister तो एक पोजीशन है। Prime Minister बनने से ही तो आप कोई एक्सेप्शनल नहीं बन जाते या worthy of having a museum नहीं बन जाते।
जी।
तो ये किसका ये आइडिया है कि there should be a museum to prime ministers, all prime ministers deserve a museum, why? आपको कुछ करके दिखाना है ना।
क्योंकि नेहरू को क्योंकि नेहरू को शायद अंडरमाइन करना चाहते हैं कि नेहरू के नाम पे वो बिल्डिंग में जहाँ नेहरू रहते थे वहाँ पे क्यों म्यूजियम रहे, तो नेहरू की अहमियत बनी रहेगी, उसको काटने के लिए किया जा रहा है, मेरे ख्याल से तो यही है।
अब यही हो सकता है कि सीधा साधा उसको हटाने से एक तरह का रिएक्शन होता है।
जी।
अब देखने पे ही पता चलेगा कि किस तरह से उसको रीमॉडल किया गया है और नेहरू उसमें वापस कैसे फिट किए गए हैं और क्या किया गया।
हम्म।
ये तो बगैर देखे तो हम कमेंट करना, हाँ, it will not be fair also to say, पर मैं कंसेप्चुअल लेवल पे कह रही हूँ कि मैंने दुनिया में आ, कई सारे म्यूजियम देखे अलग अलग देशों में जाके, मुझे नहीं याद आ रहा कि कहीं भी कोई म्यूजियम टू प्रेसिडेंट्स या museum to heads of state या म्यूजियम टू प्राइम मिनिस्टर्स का कॉन्सेप्ट ही हो।
जी। नहीं, 14 के बाद तो खैर बिल्कुल, बिल्कुल 14 के बाद तो हम लोग चाहेंगे कि
ये बड़ा यूनिक कॉन्सेप्ट है, मुझे समझ नहीं आया ये कौन से एक्सपर्ट ने इसको पैदा किया है कि हर Prime Minister के नाम पे म्यूजियम होना चाहिए।
<coughs> मृदुला जी, एक चीज का अक्सर कहा गया है पिछले 8 सालों में कि कांग्रेस की जो सरकारें थी 2014 के पहले या बाकी जो पार्टीज की भी सरकारें थी, तो इन्होंने सिर्फ एक परिवार के लोगों को ही, यानी कि मतलब संयोग की बात है कि Jawaharlal Nehru के बाद मतलब इंदिरा गांधी और राजीव गांधी उसी परिवार के, उनके बेटी थी और उसके बाद उनके ग्रैंड ग्रैंडसन थे जो प्रधानमंत्री रहे, तो सिर्फ उन्हीं को प्रमोट किया गया।
हम्म हम्म।
तो हम एक तरह से इस म्यूजियम के तहत हम एक तरह से इक्वलाइजिंग कर रहे हैं।
देखो हाँ हाँ ये ये है ये हाँ हाँ।
ये कहा गया है। तो ये जो आर्ग्यूमेंट है इक्वलाइजिंग का जो आर्ग्यूमेंट है इसके खिलाफ एक आर्गुमेंट ये भी दिया जाता है जो काफ़ी लोग बोलते हैं कि हमको नेहरू की एक खास कंट्रीब्यूशन थी, जैसे कि आपने कहा फ्रीडम स्ट्रगल में तो थी ही, लेकिन मॉडर्न इंडिया के बिल्डिंग में नेहरू के सत्रह साल वो प्रधानमंत्री रहे, उनका रोल जो है वो औरों से किस तरह से माइल्स अहेड है, किस तरह से आप चूंकि इतना क्लोजली आपने अध्ययन किया है तो आप जरा समझाएंगे कि किस तरह से वो माइल्स अहेड है।
हम्म। एब्सोल्युटली। कि एक तो हमें समझने की ज़रूरत है कि Jawaharlal Nehru जो थे वो सिर्फ दो चीज़ें अभी तक हमने कही, फ्रीडम फाइटर और Prime Minister.
जी। जी।
उससे आगे बढ़ के वो एक फर्स्ट रेट इंटेलेक्चुअल थे।
जी।
आप उनकी कोई भी किताब पढ़ लीजिए, आप उनके सिलेक्टेड वर्क्स कोई भी खोल के देख लीजिए, लेटर्स टू चीफ मिनिस्टर्स खोल के देख लीजिए, एक एक चीज़ में उनकी जो एक्सेप्शनल इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ हैं उसका आपको एविडेंस मिल जाएगा।
जी।
दुनिया की इतिहास शुरू से लेके Greek, Romans, Chinese, Japanese, glimpses of world history आप खोल के देख लीजिए तो उसमें कौन सी चीज़ है जो नहीं है। डिस्कवरी ऑफ इंडिया में हिंदुस्तान की जो पूरी कहानी है, हमारा इतिहास जो है, कौन सी चीज़ है जो आपको नहीं मिलेगी, और इस तरीके से मिलेगी कि एक intellectual, high highly cultivated intellectual भी उसको बेनिफिट से पढ़ सकता है और एक लेमैन भी पढ़ सकता है और समझ सकता है। ये भी एक कैपेसिटी थी उनकी आइडियाज़ को आम आदमी तक ले जाने की और कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ को
मल्टीपल मल्टीपल इंटेलेक्चुअल कैलिबर के ऑडियंस तक पहुंचने की साइमल्टेनियसली।
पहुंचने की साइमल्टेन, और वो वो ही कर सकता है जिसका अपना ग्रास्प एकदम पक्का हो। आपको पता है, जो तभी आप इजीली एक्सप्लेन कर सकते हो जब आपको अपनी नॉलेज बहुत पक्की हो।
हम्म
कंफ्यूजन तब होती है जब आप खुद भी श्योर नहीं हो कि आप क्या कह रहे हो। दूसरी चीज मैं ये कहना चाहूंगी कि वो बहुत ऊंचे ऊंचे दर्जे के स्टेट्समैन थे। स्टेट्समैन वर्ड का एक मीनिंग होता है जो दुनिया में जो दूसरे देशों के लोग भी उनको जी उनको रिस्पेक्ट करे, समझे कि इनका कुछ कंट्रीब्यूशन था।
जी। उन उनका फुटप्रिंट।
अब मैंने कहा फ्रीडम फाइटर थे, पर इंटरनेशनल रिलेशंस में आप देख लीजिए, आज आप जो भी क्रिटिसाइज कर लीजिए, आज हमारी सरकार क्या कर रही है यूक्रेन वॉर को लेके, हम नॉन अलाइंड है कि नहीं है, और वर्ड नहीं हम यूज करेंगे, पर एक्चुअली तो हम बिल्कुल नॉन अलाइंड बैठे हैं ना।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
हम कहते हैं ना हम आपके साथ हैं ना हम आपके साथ हैं, आप गलत काम करोगे आपको क्रिटिसाइज करेंगे, आप करेंगे हम कहेंगे समझौता करो। ये नेहरू नहीं है तो कौन है? पर नेहरू का नाम नहीं लेना हमने।
करना वही है, क्योंकि नेहरू ने it's not only कि वो कोई ब्रिलियंट थे, वो इतिहास के उस दौर में थे जबकि देश आज़ाद हो रहे थे, उपनिवेशवाद जो था ख़त्म हो रहा था और जो बहुत सारे देश जो थे वो आज़ाद हो रहे थे और दो ब्लॉक्स थे। तो उनके सामने ये सवाल था, रियल लाइफ सवाल, कि हिंदुस्तान जैसे देश, अब अफ्रीका के देश, अफ्रीका एशिया के देश जब आज़ाद होंगे तो क्या सोवियत के पीछे लग जाएंगे और या अमेरिका के पीछे? इनके पास यही चॉइस है? नहीं। तो उन्होंने सोचा, उनको सोचने की क्षमता थी। क्यों? इतिहास पढ़े हुए थे, बहुत पढ़े लिखे और सोचने वाले आदमी थे। सिर्फ पढ़ने लिखने की बात नहीं होती, डीप थॉट आपको उनके जो राइटिंग्स है उनमें आपको मिलेगी।
जी।
हर एक चीज़ का वो एनालिसिस करते हैं, सिर्फ डिस्क्राइब नहीं करते हैं। इसीलिए उनकी किताबें इतनी बढ़िया हैं। History तो हम सब लिख देते हैं, पर हमारी किताब तो <laughs> Jawaharlal Nehru जैसी कोई नहीं पढ़ता है, क्योंकि वो जो लिंक कर पाते हैं प्रेजेंट को, पास्ट को, फैक्ट्स को, लैंग्वेज को, वो जो कैपेसिटी है उनकी।
नहीं बिल्कुल।
अब मैं मतलब कहना <laughs> मतलब वर्ड्स जो है एडजेक्टिव्स फेल कर जाते हैं जब आप डिस्क्राइब अपने से।
जी, सही बात है।
आप अगर थोड़ा और सोच के देखें, उस वक्त अफ्रीका, एशिया, पूरा जो कॉलोनियल वर्ल्ड था, यूरोप में तो लोग जानते ही थे उनको, ऐसी बात नहीं कि नहीं जानते थे, पर इस पूरे वर्ल्ड में वो हीरो थे, वो रिप्रेजेंट करते थे उस फोर्सेस को, उस फ्रीडम को। जैसे गांधी जी का एक पूरे दुनिया में एक पिक्चर जो है वो है जो डाउन ट्रॉडन के लिए खड़े होते हैं। इसी तरह Jawaharlal Nehru का जो सिंबलिज्म था वो एक resurgent Asia, resurgent colonial countries उनके और यूथ के खासकर, क्योंकि वो नए आइडियाज भी उन्होंने एब्जॉर्ब किए थे उस वक्त।
हाँ।
सोशलिज्म का जो आइडिया था वो नया आइडिया था, सोवियत यूनियन जो है बहुत अचीवमेंट्स दिखा रहा था।
मतलब एक लंबे कॉलोनियल हिस पास से किस तरह से अपने देश को निकाला जाए और कैसे बाकी मॉडर्न डेवलप्ड नेशंस के साथ खड़ा कर किया जाए, ये नेहरू में कैपेसिटी थी।
जी जी मुझे याद आ रहा है कि ये सिमोन पेरिस जो Prime Minister थे इसराइल के, हाँ, और फॉरेन मिनिस्टर भी थे, बहुत इम्पोर्टेंट पब्लिक फिगर थे वहाँ के और बहुत पढ़े लिखे, और वो एक बारी हमारी यूनिवर्सिटी जी जी
हम्म। इसराइल के इसराइल के हाँ। जी, मिनिस्टर भी थे हाँ। जी, बिल्कुल। जी, नाइन्टीज़ में नाइन्टीज़ में आए थे सबसे पहली बार डिप्लोमेटिक टाइज ठीक होने के बाद, मुझे याद है एक रिपोर्टर के तौर पे, मतलब उस समय मैंने उनकी विजिट के बारे में लिखा था।
अच्छा, तो उसी टाइम शायद वो की बात है, हमारे यूनिवर्सिटी में भी वो लगाए थे, हम लोगों को मौका मिला उनके साथ बैठ के बातचीत करने का।
जी जी।
तो उन्होंने सबसे पहले बात यही करी कि Jawaharlal Nehru यूनिवर्सिटी में आ रहा हूँ, मुझे इतना अच्छा लग रहा है क्योंकि ये तो हमारे यूथ के हीरो थे। We grew up on Jawaharlal Nehru, he was the hero that we idealized, you know. तो ये भी आजकल हम भूल जाते हैं कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं।
जी।
उस वक्त उनका जो, अभी मैं एक पिक्चर फोटोग्राफ कहीं देख रही थी, 49 में Jawaharlal Nehru यूएस के टूर में गए पहली बारी आज़ादी के बाद, तो बर्कले में, जो कि आपको पता है कि बहुत बढ़िया कैंपस यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया का बहुत फॉरमोस्ट, बहुत रेडिकल कैंपस भी माना जाता है, हजारों की तादाद में जो है स्टूडेंट्स और टीचर्स जो एक स्टेडियम में Jawaharlal Nehru को सुनने के लिए आए हुए थे।
जी।
तो वो मास लीडर वाली जो मैं बात एम्फसाइज कर रही हूँ, सिर्फ एक लीडर या Prime Minister तो कई तरह के होते हैं, पर एक पॉपुलर फिगर के, के की जो इमेज।
जी। वो वो नेहरू। हिंदुस्तान की आज़ादी बहुत ही, उस पूरा जो पीरियड था जब वो प्रधानमंत्री बने, एक बहुत ही नाजुक दौर से निकले थे हम लोग, पार्टीशन होके निकले। इस देश को उस समय सेकुलर बनाना बहुत ज़रूरी था, माइनॉरिटीज़ को सिक्योर महसूस कराना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि पार्टीशन हो जाने के बावजूद, पाकिस्तान बनने के बावजूद हम ये नहीं भूल सकते, नहीं नकार सकते कि एक बहुत बड़ा तबका मुसलमानों का ने तय किया कि वो पाकिस्तान नहीं जाएंगे, बल्कि उसी देश पे रहेंगे जहां वो जन्मे थे और वो एक सेकुलर राष्ट्र में शामिल हुए। उसकी नेशन बिल्डिंग में, बिल्डिंग के प्रोसेस में पूरी तरह से कंधा से कंधा मिलाकर साथ लड़े। जिस तरह से बहुत ही मार्मिक तरीके से एम एस सथ्यू ने अपनी गर्म हवा में दिखाया था कि आखिर में वो आगरा स्टेशन से लौट के आते हैं और वर्किंग क्लास के आंदोलन में जाके शामिल हो जाते हैं, उनके जो प्रोटैगनिस्ट थे।
या
तो वही लगभग कहानी हर उस मुसलमान की थी जो पाकिस्तान नहीं गया और हिंदुस्तान को अपना देश चुना। उसको मेन स्ट्रीमिंग करने के लिए नेहरू का बहुत योगदान माना जाता है। इसको आज के जो जनरेशन है उसको आप कैसे समझाएंगे कि नेहरू की जो मॉडर्न नेशन बिल्डिंग है उसमें रोल क्या थी?
ये मेरे ख्याल में हम अगर ये जो पीरियड है 46 से लेके 52, जब से सारी ये कम्युनल वायलेंस और पार्टीशन का पूरा इशू सामने आ जाता है ज़ोरों से, हाँ, और बावन का चुनाव जिसमें कि हिंदुस्तान की जनता ने खूब ज़ोरों से जो है सेक्युलर विजन,
जी, शुरू हुआ और उसका बावन का चुनाव, कांग्रेस के कांग्रेस के सेकुलर विजन को एम्फेटिक मैंडेट दिया।
हाँ एग्जैक्टली। ये पर ये पीरियड जो था इसको हमको स्टडी अगर करें और इसमें अगर नेहरू का रोल देखें तो आपके सवाल का जवाब हमें मिल जाएगा।
जी। हम्म।
तो इसमें कोई शक नहीं है कि गांधी जी भी इस दौर में जो था उन्होंने वो पूरा नोआखली वाली जो कहानी है जो आज नहीं हम इसमें डिटेल में नहीं जा सकते, कलकत्ते में उनका रोल, दिल्ली में उनका फास्ट पे जाना, तो गांधी जी का रोल तो था ही।
जी बिल्कुल बिल्कुल। नोआखाली के बारे में, हाँ
और गांधी जी जब आप कहते हैं कि मुसलमान यहाँ रहे तो ये मत भूलें कि वो किन वो कौन थे हमारे लीडर जिन्होंने ये कहा बार बार कि छोड़ के मत जाओ, यही रहो, तुमको यही रहना है, हम ये कभी भी ये टू नेशन थियोरी एक्सेप्ट नहीं करते।
जी,
गांधी जी का फास्ट किस लिए था?
कि अगर मुसलमान छोड़ के चले गए तो क्या एग्जैक्टली
गांधी जी का आखिरी जो हड़ताल थी, जो लास्ट फास्ट जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस में, ठीक उसके पंद्रह दिन के अंदर उनको गोली मार के हत्या कर दी गई,
एग्जैक्टली हाँ, तो ये जो था इसमें नेहरू का जो रोल है वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 46 से ही नेहरू इंटरिम गवर्नमेंट के हेड बन गए थे, तो उनके पास एडमिनिस्ट्रेटिव पावर भी था।
हेड बन गए थे। जी।
तो मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल बता सकती हूँ। पहले वाला बिहार में जब राइट्स हुए 46 के अक्टूबर के एंड में हुए थे और बहुत ज़ोरों के राइट थे।
जी। जी। वो कलकत्ता किलिंग्स के बाद, you know, हाँ, के बाद बिहार में बहुत हुई थी और और नोआखाली, नोआखाली में।
कलकत्ता किलिंग्स के बाद दो जगह हिंसा हुई, बिहार में और उधर बंगाल में। हाँ, तो नोआखाली तो गांधी जी गए, पर इधर जो था बिहार में कांग्रेस की सरकार थी, तो Jawaharlal Nehru इंटरिम गवर्नमेंट के हेड थे और उनकी कैबिनेट में सारे कांग्रेस के बड़े बड़े नेता थे।
जी। बिहार में जी। जी। नेता थे,
उन्होंने पूरी की पूरी कैबिनेट को उठा के बिहार ले गए और बिहार जाके वो एकदम रूरल एरियाज में सब लोग चले गए और कांग्रेस डायरेक्टली एकदम ग्राउंड लेवल पे उतरे और उन्होंने कहा कि हार्शेस्ट पॉसिबल मेजर्स जो है वो लेने हैं।
मतलब फायर फाइटिंग में डायरेक्टली उतर गए।
और यहाँ पे मेजॉरिटी हिंदू थी एंड डिस्ट्रिक्ट्स और डिस्ट्रिक्ट्स में गांव के गांव मुसलमानों के वाइप आउट हो गए थे।
जी।
बहुत जोरों से हिंसा जो है पटना, भागलपुर, ये पूरे एरिया में, मुंगेर, इसमें फैली थी।
जी। जी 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 बिल्कुल।
एक हफ्ते के अंदर वायलेंस कंट्रोल कर ली गई रूरल एरियाज में, एक हफ्ते के अंदर। और उसमें सब कुछ था, अपील्स थी, ग्रास रूट लेवल पे वर्कर्स, उन्होंने कांग्रेस वर्कर को कहा कि तुम जाओगे और वहां पे अपनी जान दे दोगे, वापस नहीं आओगे। और खुद खुद जा रहे हैं तभी तो दूसरों को कह रहे हैं कि तुम भी जाओ और <laughs> और पूरी कैबिनेट को साथ ले गए, बल्कि एक मुस्लिम लीग का एक मेंबर था कैबिनेट का, उसको भी ले गए अपने साथ कि बिहार को जाके कंट्रोल करना है।
जी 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 जी
सारे मिनिस्टर्स जो थे बिहार के, उनको उतार दिया फील्ड पे और एक हफ्ते के अंदर वो लिख पा रहे हैं कि सिचुएशन is under control. आप सोच लीजिए इतने बड़े पैमाने पे जो वायलेंस हुई थी। तो इसी तरह उन्होंने दिल्ली में जो वायलेंस हुई इमीडिएटली इंडिपेंडेंस के बाद सितंबर में, जिस तरह से आपको कहानियां याद होंगी कि जब वो खुद क्राउड में घुस जाते थे और लाठी पकड़ के चलानी शुरू कर देते कि मैं देखूंगा कि कैसे।
जी सितंबर में हुई थी, हाँ। बिल्कुल
जब उनके बड़े फेमस वर्ड्स है कि over my dead body you and you will kill your own, you will raise your hand to kill your own brother, पहले जवाहरलाल को मारो।
right.
फिर बहुत इमोशनल उनका पूरा रिएक्शन था। फिर वो बार बार गांधी जी के नाम की गवाही देते थे, कहते थे एक बूढ़ा आदमी है जो इस देश में है, जिसने अपना सब कुछ निछावर कर दिया, तुम क्या कर रहे हो, क्या सोचता होगा, क्या दे रहे हो तुम उसको, उसने तुम्हें आज़ादी दिलाई, तुम उसको ये दे रहे हो। मतलब एवरी पॉसिबल अपील, अपना स्टेक में देना, पूरा स्टेट का पावर यूज करना।
And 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 he was successful.
And he was successful.
वो अपने successful.
You see, in fact अगर आप ध्यान से एनालाइज करें day by day, week by week, तो इमीडिएटली इंडिपेंडेंस का जो जो पार्टीशन का जो अनाउंसमेंट होता है, इनफैक्ट आपको मालूम है कि इंडिपेंडेंस डे के एक दिन बाद पता लगा था कि लाइन कहाँ खींची जाएगी, उसके बाद दंगे शुरू हुए।
जी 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 जी। लोग सुबह उठे और लोग सुबह उठे और उनको पता नहीं था कि हम हिंदुस्तान में हैं या पाकिस्तान में हैं।
जी एग्जैक्टली. उसके बाद वायलेंस शुरू हुई और जो वायलेंस पीक पे हुई वो दिल्ली में, जो मैं जैसे मैंने बताया सितंबर के शुरू में यहाँ पे हुई, और दिल्ली में कोई 2000 लोग मर गए थे, दो लाख लोग रिफ्यूजी कैंप में थे पुराना किला में, हाँ मुस्लिम मुस्लिम्स मोस्टली।
जी। जब बिल्कुल। जी। पुराना किला में। हम्म।
पर बाय सेप्ट
दिल्ली के सारे आसपास के शहरों से, गांव से उठ के लोग आए थे वहाँ।
लोग आ गए, बाय अक्टूबर एच एम पटेल जो उस वक्त एक बहुत हाई ऑफिशियल थे, वो लिख रहे हैं अपने मेमोर्स में, a Muslim could walk freely on the streets of Delhi without any fear.
जी। यानी एक महीने के अंदर सिचुएशन को कंट्रोल कर लिया।
और ये तो यहाँ की। And by January, even before that, Nehru is writing to the chief minister saying we have turned back the tide of violence and I am very happy. नहीं तो अगर नॉर्थ इंडिया में और ये फैल जाती तो फिर उसको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता। तो दे वर एबल टू
गांधी की हत्या के गांधी की हत्या के बाद मेजर राइट्स नहीं हुए, यही एक साबित करता है कि
नहीं, वो तो देखिए गांधी जी की हत्या का जो एक आप क्या कह सकते हैं कैथार्टिक इफेक्ट, गांधी जी अपनी जिंदगी जिंदगी में तो जो देश के लिए कर गए वो कर ही गए, पर अपनी मौत में जो कर गए वो उससे भी बड़ा कर गए।
हाँ। जी। जी।
दस साल का टाइम हमें दे दिया, एक कम्युनल राइट नहीं हुआ इस देश में दस साल उनकी डेथ के बाद, क्योंकि लोगों में गिल्ट की फीलिंग आई, कैथारसिस की फीलिंग आई कि हम इस इनकी हत्या में हकदार हैं क्योंकि हमने ऐसे विचार अपने मन में आने दिए।
उस गिल उस उस गिल्ट दिए।
तो लोगों में एक बहुत रिवल्शन हुआ ये कम्युनलिज्म के खिलाफ, सांप्रदायिकता के खिलाफ, क्योंकि सब लोग ये समझ गए थे कि किसने मारा है इनको, ये एक विचार ने मारा है, ये व्यक्ति की बात नहीं है,
जी। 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 और उस विचार के पीछे कौन है ये भी लोग जानते थे।
ये भी लोग समझ गए थे। तो इस साल तक, पूरे दस साल तक जो है हमें पीस मिला।
जी।
ये कोई बहुत बड़ा, एक यंग स्टेट के लिए इतना बड़ा लीज ऑफ लाइफ कोई बहुत छोटी बात नहीं थी।
जी। जी।
और यही पीरियड है जिसमें नेशन बिल्डिंग Jawaharlal Nehru ने किया। Foundation of India as a modern state, he is the builder of that.
Right. Mridula ji, अ, ये हिंदुस्तान की आज़ादी का पिचहत्तरवां साल मनाया जा रहा है। हम लोग नेहरू जी के ऊपर और नेहरू जी के मॉडर्न इंडियन मॉडर्न इंडिया के बिल्डिंग के ऊपर क्या कंट्रीब्यूशन है, पिचहत्तर घंटे भी बात करते रहें तो भी शायद कम होगा, लेकिन संक्षेप में आपने मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही सही तरीके से बताया आपने कि नेहरू के म्यूज़ियम और उन स्पेसेस में नहीं नेहरू सिर्फ नहीं जीवित हैं, लेकिन शायद लोगों के दिलों में जीवित हैं। तो उनके जो मेमोरीज़ हैं उनको इरेज कर पाना बहुत मुश्किल होगा। हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए और थोड़ी सी चर्चा में शामिल होने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये है हमारी कहानी आज की डिस्कशन की कि नेहरू के म्यूज़ियम को हटा के एक प्रधानमंत्रियों का म्यूज़ियम बनाया जा रहा है। उद्घाटन होने के बाद हम उस म्यूज़ियम में ज़रूर जाएंगे और आके फिर बताएंगे कि ये म्यूज़ियम में क्या है और उसके बारे में और किस तरह का इतिहास पेश किया जा रहा है उसके बारे में फिर चर्चा रहेगी। आज का कार्यक्रम देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।